सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चो आप सब कैसे हैं आशा करती हूँ कि आप सब शुरक्षित और स्वस्त होंगी आज जो हमारा जो हमने पाठ पढ़ा था आपको याद होगा मजेदार मेला ये वाला पाठ हमने पढ़ा था है ना इसके जो प्रशन उत्तर कुछ हम करेंगे आपको याद होगा एक बार मैं रिवाइस कर देती हूँ कि बच्चे जो है यहाँ पर मेले की बात कर रहे है मेले में बहुत उंचे उंचे जूले होते हैं ना चाट पकोड़ी की दुकाने होती है और मेले की शानी कुछ और होती है बिंदी चूड़िया मिलती है जोकर कहीं पकवान मिल रहे होते हैं ना बच्चे हाथी पर उट पर जूलों पर बैठे हैं कुछ बच्चे मैदान पर कूदते फूनते नजर आ रहे हैं अब जो बच्चे हैं वो अकेले तो आते नहीं हैं वो साथ में अपने बम्मी बापा के साथ आते हैं तो यही बताय गया है औ अब हम देखते हैं, बच्चे ने मेले में क्या क्या देखा, अब आपने देखा होगा, कि बच्चे ने क्या क्या देखा था, चाट पकोड़ी की दुकाने देखी थी है ना, बिंदी चूड़ी की दुकाने, कुछ खिलोने की दुकाने, जो कर घूम रहा था, उसने ये सारी चीजें देखी थी, क्या आप कभी मेले गए हैं, अगर हां तो उसके बारे में बताएं, अगर आप मेले गए हैं, तो आपने मेले में क्या क्या देखा होगा, यही सब चीजे देखी होगी, जिसे हमारे यहां भी द्वारका में दिवाली मेला लगता है, तो आप वहां जाके enjoy करते होंगे देखते होंगे है न तो वैसे ही अगला आप हम देखते हैं नीचे देखे प्रश्णों के उत्तर लिखिए मेले में कौन-कौन सी दुकाने हैं अब यहाँ पर पुछा गया है कि मेले में कौन-कौन सी दुकाने हैं मेले में चाट टोकोडी, बिंदी चूडी, खेलोनों की दुकाने हैं, चीके, तो ये सारी दुकाने होती हैं, बच्चे किस पर बैठ कर घूम रहे हैं, बच्चे हाथी पर बैठे थे, उट पर बैठे थे, जूनों पर बैठे थे, और बैठ कर घूम रहे थे, आपको इसमें स बैट कर भुम रहे हैं. यह आपका लिखा हुआ है तो आप वो देख सकते हैं. यदी आप मेले में में होता या होती ? अब होता लड़ीया लखेंगे. हर चीज का आनंअद लेता या लेता इनदोरों में से एक चीज लिखनी है आपको. ठीके, ओके, अब हम next देखते हैं next है दिये गए चित्र के बारे में अपने शब्दों में लिखना है अब ये देखो, ये एक हाथी का चित्र है और यहाँ पे एक परिवार जो है enjoy कर रहा हाथी की सवारी तो आप क्या-क्या लिख सकते हैं बच्चे हाथी पर बैटे हैं हाथी पर उनके माता-पिटा भी हैं ठीके, और इसके अलावा बच्चे उचाई से धुकाने देख रहे हैं ये आप लिख सकते हो इसके अलावा आप क्या देख सकते हो कि बच्चे परिवार के साथ बहुत खुशी से हर चीज का नजारा ले रहे हैं आप इस टाइप से ये लाइन्स यहाँ पर लिख सकते हैं ठीके, ओके सिर्फ यही आपको प्रेशन उत्तर दो पेज आपको बुक के अंदर करने हैं आशा करती हूँ कि आपको ये चीज अंद में आई होगी ध्यान रखे, शुरक्षित रही, स्वस्थ रही बाई बाई